क्राउन प्रिंस लोहमद बिन सल्मान के फैसलों से जहां दुनिया भौचक है वहीं उनके बारे में एक खबर आई है जिससे ये पता चलता है कि ना सिर्फ उनके अंदर एक कुशल साशन चलाने की काबीलियत है बलकि उनके अंदर एक सामाने अर्भी की तरहा महंगी वस्तव खरीदने का भी शौक है 32 वर्षिय साओधी क्राउन प्रिंस ने दुनिया का सबसे महंगा घर खरीद लिया है साओधी की वराज मुहमद बिन सल्मान ने फ्रांस में वना एक नया महल खरीदा है जिसकी कीमत 30 करोर डॉलर यानि 1922 करोर रुपे है नियोक टाइम्स की जोगी ने 19 वे शताबदी के एक महल को तोड़कर उसकी जगा ये नया महल बनाया है इस महल की खास बात ये है कि ये तकनीकी रूप से एडवांस है खबरों के मुताबिक महल में मौजूद फाउंटेन, लाइट, हवा, साउंट को दुनिया के किसी भी कोने से सिर्फ एक आ खरीदा था, हाला के प्रिज ने ये पेंटिंग किसी अन्य शहजादे के नाम से खरीदी थी, साउदी के युवराज के पास एक 440 फुट की नाओ है, जो की इस महल से भी ज्यादा महंगी है, दो पूल और एक हैलिपेड वाले इस नाओ की कीमत 49.4 करोर डॉलर है, युवर आज ने नाओ फ्रांस में छुटियां मनाते वक्त खरीदी थी, साउदी के युवराज के पास पैरिज से एक घंटे की दूरी पर एक 620 एकड का स्टेट भी है, अरब देश और मिडल इस्ट की ताजा खबरे पढ़ने के लिए हमारे फेस्बूप पेज को लाइक करें या हमारे यूट्यूग चैनल को सब्सक्राइब करें